हेलो फ्रेंड्स, आज वाली क्लास में हम सीखने वाले हैं कस्टम एनिमेशन के बारे में, यानी कि एनिमेशन के अलावा भी जो हमको एनिमेशन बाय डिफ़ॉल्ट एंड्रॉयड में मिलते हैं, उसके अलावा अगर आपको कोई कस्टमाइज एनिमेशन लगाना हो वो कैसे इंप्लीमेंट किया जा सकता है, उसकी उसके लिए आपको एक LOTTIE Animation करके एक लाइब्रेरी है जिसको हम यूज़ करने वाले हैं। तो आज वाली क्लास में आप दो चीज़ें सीखोगे कि उसको कैसे इंटीग्रेट करना है, मतलब कस्टम एनिमेशन को कैसे इंटीग्रेट करना है, और साथ ही उसको इंटीग्रेट करते वक्त आपको वो जो लाइब्रेरी है LOTTIE Animation उसको जो हम यूज़ करेंगे तो उसके लिए उस लाइब्रेरी को पहले इंटीग्रेट करना सीखेंगे। तो कैसे एंड्रॉयड में थर्ड पार्टी जो लाइब्रेरीज होती है उनको यूज़ करते हैं। अब क्वेश्चन आता है कि सबसे पहले तो समझ लेते हैं LOTTIE Animation होता क्या है। तो LOTTIE Animation एक कुछ नहीं, जेसन बेस्ड फाइल है जो आपको आफ्टर इफेक्ट्स से मिलती है। आफ्टर इफेक्ट्स एक सॉफ्टवेयर है एडोबी का जिसमें आप एनिमेशंस क्रिएट कर सकते हैं। आफ्टर इफेक्ट्स कॉमनली यूज़ आता है जो भी सिनेमेटिक एनिमेशंस क्रिएट करने होते हैं। जैसे अगर आपने डॉक्टर स्ट्रेंज या जितनी भी साइंस फिक्शन मूवीज़ देखी है उनमें आफ्टर इफेक्ट्स का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया गया है। तो उसी में एक ऑप्शन मिलता है एनिमेशन क्रिएट करने का, वहाँ पे आप एनिमेशन को डिज़ाइन कर सकते हो और वहाँ पे जो एनिमेशन क्रिएट होता है वो एक्सपोर्ट होता है जेसन फाइल के अंदर। उसी जेसन फाइल को हम अपने एंड्रॉयड कोड के अंदर यूज़ करेंगे और हमारा एनिमेशन को परफॉर्म करेंगे। तो इससे बेनिफिट क्या है? इससे बेनिफिट ये है कि जो नॉर्मल एनिमेशन होते हैं वो व्यू के ऊपर लगते हैं। अब मेरे को एनिमेशन चाहिए लोडिंग के वक्त, काफ़ी सारे एनिमेशन होंगे जो एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड होंगे, यानी कि एक पर्टिकुलर इमेज के ऊपर वो एनिमेशन लगेगा। मोस्टली केसेस में आपका जो भी लोडिंग वगैरह में जो एनिमेशन होते हैं वहाँ पे ये जो ऑब्जेक्ट है वो यूज़ आ सकता है, मतलब ये लोटी जो है वो यूज़ आ सकता है। अब ये करता क्या है एक्चुअल में, ये रिप्लेस करता है एंड्रॉइड में जीआईएफ का जो यूज़ है। जीआईएफ क्या होती है, एक छोटा सा वीडियो जो है वो बहुत फास्ट स्पीड में चलता है। तो जीआईएफ जो है उसमें एक प्रॉब्लम रहती है कि जब भी आप उसको चलाते हो तो उसके ब्लर, इमेज के ब्लर होने के, क्योंकि अगर आप छोटी फाइल लेते हो, छोटी रिजोल्यूशन की फाइल लेते हो, तो अगर जब उसको इम्प्लीमेंट करते हो एंड जब उसको बड़े स्क्रीन पे चलाते हो तो हो सकता है कि वो ब्लरी हो जाए, ठीक है। बट LOTTIE Animation जो है वो आपका कोड बेस्ड होता है, यानी कि जेसन में उसका पूरा कोड लिखा गया होता है। देन रन टाइम पे जब उसको चलाते हो तो कितनी भी बड़ी स्क्रीन पे अगर आप इस एनिमेशन को प्ले करोगे तो इसके जो पिक्सल है वो क्लियर रहेंगे, ठीक है, फटेंगे नहीं, ब्लरी नहीं होंगे। तो इसका ये बेनिफिट है। और काफ़ी जगह आप इस एनिमेशन को यूज़ कर सकते हो, जैसे कि जहाँ पे भी आपको लोडिंग वाला कॉन्सेप्ट दिखाना है कि मेरे को इस रिगार्डिंग ये लोडिंग दिखानी है, इस रिगार्डिंग ये एनिमेशन दिखाना है, तो वहाँ पे बेटर रहेगा कि आप इसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अब क्वेश्चन आता है कि लाइब्रेरी एक्चुअल में होती क्या है। तो लाइब्रेरी कुछ नहीं है, एक जैसे आप एंड्रॉयड का प्रोजेक्ट बनाते हो वैसा ही एक एंड्रॉयड का प्रोजेक्ट है जिसको हम क्या करेंगे, हमारे एज अ कोड सैंपल उसको इंटीग्रेट कर लेंगे। अब इसकी ज़रूरत क्यों आती है? इसकी ज़रूरत दो बेसिक मेन चीज़ों के लिए आती है। वो ये है कि जैसे कोई कोड है जो बार बार रिपीट हो रहा है, जैसे मेरे तीन प्रोजेक्ट्स मैंने बनाए उसमें तीनों ही प्रोजेक्ट्स में उसकी ज़रूरत पड़ेगी मेरे को, तो मैं क्या करूँगा, जो तीनों ही प्रोजेक्ट में जो एक पर्टिकुलर कंपोनेंट है, जो जैसे क्विज कंपोनेंट है, जो मेरे तीनों ही ऐप्स में, मैं तीन ऐप्स बना रहा हूँ उसमें तीनों ही ऐप्स में मेरे को क्विज वाला कंपोनेंट लगाना है। हाँ, कंटेंट अलग है लेकिन क्विज का जो पार्ट है वो सेम रहेगा। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, क्विज हर एक में अलग अलग नहीं डिफाइन करूँगा उस कंपोनेंट को, हर एक में अलग अलग कोड नहीं करूँगा। मैं क्या करूँगा, एक खुद की एक लाइब्रेरी बनाऊंगा जिसमें क्विज का प्रोजेक्ट बनाऊंगा एंड देन मेरे तीनों ही प्रोजेक्ट्स में उसको इंटीग्रेट करूँगा, ठीक है। दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले कहाँ होता है, जैसे कि जैसे आप कैलेंडर बना रहे हो, ठीक है, जो कैलेंडर गूगल का कैलेंडर मिलता है आपको, एंड्रॉयड का कैलेंडर मिलता है, वो काफ़ी आउटडेटेड हो गया है इन केस अगर आपको लगता है तो आप उसकी डिज़ाइन चेंज करना चाहते हो। अब उस डिज़ाइन चेंज करोगे तो उसका जो लॉजिक पार्ट है वो आपको चेंज, मतलब आपको खुद से डिज़ाइन करना पड़ेगा, तो उसमें एक टाइम लग सकता है। रेदर देन आप नेट पे बहुत सारी थर्ड पार्टी लाइब्रेरीज मिल जाएंगी जिन्होंने पहले से ही एक डिफरेंट डिज़ाइन के अंदर पूरा कैलेंडर बना रखा है। आपको क्या करना है, उसको अपने प्रोजेक्ट में इंटीग्रेट करना है, उसको यूज़ करना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जहाँ पे भी ऐसा होता है ना कि जहाँ आपका कोड का रिपीटेशन बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो वहाँ आप लाइब्रेरी बना के अपने प्रोजेक्ट के लिए भी यूज़ कर सकते हो। एंड एंड्रॉयड में भी ये होता है, एंड्रॉयड की भी लाइब्रेरीज होती है जो जैसे कि रिसाइकलर व्यू है, कार्ड व्यू है, ये एंड्रॉयड की खुद की लाइब्रेरीज है जो आपको बाय डिफॉल्ट एंड्रॉयड स्टूडियो में नहीं मिलेगी, आपको एडिशनली इनको डाउनलोड करना पड़ेगा, इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो आज वाली क्लास में जो हम यूज़ करने वाले हैं वो एक थर्ड पार्टी लाइब्रेरी है जिसका नाम है लोटी लाइब्रेरी, यानी कि लोटी एनिमेशन फाइल की जो लाइब्रेरी है उसको हम लगाएंगे तो एक्चुअल में करेगी क्या, वो ये करेगी जो हमारी जेसन फाइल हम उसको प्रोवाइड करेंगे एनिमेशन की, उसको कन्वर्ट करके एक एनिमेशन फॉर्म में वहाँ पे एग्जीक्यूट करा देगी जहाँ पे हमने उसको डिस्प्ले में लगाया है एक्सएमएल के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे आप उस लोटी एनिमेशन जो लाइब्रेरी होती है उससे हमको एक व्यू मिलता है, लोटी एनिमेशन व्यू। वहाँ पे हम क्या करेंगे, हमारी जो वो फाइल है वो प्लेस कर देंगे। तो जैसे ही एग्जीक्यूशन में चाहेगा, जैसे ही आपकी एक्सएमएल, ये वाली जो एक्सएमएल जहाँ पे आपने ये व्यू लगाया, जैसे ही ये ओपन होगा तो वो एनिमेशन जो है वो प्ले करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। यहाँ पे कई सारे एट्रीब्यूट्स होते हैं जैसे कि रिपीट काउंट, रिपीट मोड, जो कि एनिमेशन में भी होते हैं। देन यहाँ पे एक और चीज़ होती है जो आप रिसोर्स अप्लाई करना चाहते हो कि इस पे कौन सा लोटी एनिमेशन आपको लगाना है, कौन सी जेसन फाइल को कॉल करना है। तो अब क्वेश्चन आता है कि हमारी जो जेसन फाइल है वो हम लोटी एनिमेशन की जो वेबसाइट है वहाँ से हम इसको डाउनलोड करेंगे, तो वो जेसन फाइल जो होगी वो हमको प्लेस कहाँ करनी है। जैसे आप इमेजेस फाइल किस में प्लेस करते हो, ड्रॉएबल में प्लेस करते हो, एनिमेशन फाइल करते हो एनिम के अंदर, लेआउट फाइल्स करते हो लेआउट के अंदर, वैसे ही जो जेसन फाइल्स होती है वो आपके रॉ नाम के फोल्डर में प्लेस होती है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, रिसोर्स के अंदर एक रॉ नाम का फोल्डर बनाना पड़ेगा। देन वो जितनी भी एनिमेशन फाइल्स आप अपने प्रोजेक्ट में इंटीग्रेट करना चाहते हो लोटी की, वो आपको सारी वहाँ पे पेस्ट करनी पड़ेगी। देन वहाँ से आप कॉल करोगे at the rate raw slash जो भी आपकी फाइल का नाम है, और अगर आप जावा से कॉल कर रहे हो तो आर डॉट रॉ डॉट जो भी आपकी फाइल का नाम है, ठीक है। तो ऐसे आप इसको लगा सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं इसका इम्प्लीमेंटेशन। सबसे पहले मैं आपको लिख के चलता हूँ वेबसाइट पे, जहाँ पे आपको लोटी के जितने भी एनिमेशंस हैं वो दिख जाएंगे, तो आपको एक आइडिया हो जाएगा कि मैं किस टाइप के एनिमेशंस की बात कर रहा हूँ। तो जैसे ही आप ब्राउज़र पे जाके गूगल क्रोम या कहीं पे भी आप सर्च इंजन में लोटी फाइल्स टाइप करते हैं तो आपको फर्स्ट में ही ऑप्शन मिल जाएगा लोटी फाइल्स का। तो ये वाली जो वेबसाइट है यहाँ पे आपको सारे एनिमेशंस मिलेंगे जो हम आज वाली क्लास में एग्जीक्यूट करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मल्टीपल एनिमेशंस मिल जाएंगे और यहाँ पे देखो बहुत सारे।
बड़ी बड़ी ब्रांड्स जो है, बड़ी बड़ी ब्रांड के जो ऐप्स है वो भी इस एनिमेशन को यूज़ करते हैं। तो मोस्टली ये यूज़ आता है लोडर के वक्त, जब भी आपको कोई अपनी ऐप में लोडिंग करवानी है या डिफरेंट जगह पे डिफरेंट टाइप के लोडिंग एनिमेशंस लगाने हैं, तब आपका LOTTIE Animation का जो यूज़ है वो अप्रोप्रिएट लगेगा, ठीक है। बाकी टाइम तो आप नॉर्मल जो भी एनिमेशन है वो यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे एनिमेशंस आ रहे हैं। यहाँ पे सर्च भी कर सकते हो आप एनिमेशन के टाइप में, जैसे पॉपुलर, रिसेंट। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो हम ये वाला एनिमेशन अप्लाई करते हैं अपने कोड के अंदर। तो इसको यूज़ करने के लिए पहली चीज़ आप यहाँ से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। दूसरी चीज़, अगर आप चाहते हो कि इसकी जो स्पीड है वो आपको बढ़ानी है कि नहीं ये और फास्ट होना चाहिए, अभी बहुत स्लो हो रहा है, तो आप यहाँ से स्पीड को फास्ट कर सकते हो, देन डाउनलोड कर सकते हो। तीसरी चीज़ जो है, इसका अगर आपको कलर चेंज करना है, जैसे यहाँ पे जो भी ब्लू और गोल्ड कलर जो है, अगर आपको चेंज करके कुछ और करना है तो वो भी आप चेंज कर सकते हो। उसके लिए आपको यहाँ पे ऑप्शन आता है एडिट लेयर कलर, इसमें जाना पड़ेगा। फर्स्ट टाइम आपको साइन इन करना पड़ेगा, साइन इन कर लेते हैं। तो साइन इन करने के बाद में वापस आप यहाँ पे क्लिक करें तो अब यहाँ पे एक नया पेज ओपन होगा जिसमें आपका एनिमेशन आ जाएगा और साइड में डिफरेंट कलर कोड्स आ जाएंगे। अब आप क्या कर सकते हो, उन कलर कोड्स को चेंज कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। तो यहाँ पे आप लेफ्ट हैंड साइड देख सकते हो कि सारे ऑप्शंस आ गए, प्लांट का कलर, बॉक्स का कलर, लाइक्स, फ़ोन, सिटी, जो भी आपको चेंज करना है। मैं एक सिंपल सा चेंज करके बताता हूँ आपको। जैसे मैं इसको कलर चेंज करते हैं ब्लू वाले को, ठीक है। तो ब्लू का कलर चेंज करके हम कर देते हैं ऑरेंज, ग्रीन कर देते हैं। तो आप यहाँ देखो उसकी जो स्लीव्स का कलर है वो ग्रीन हो चुका है, ठीक है। तो मैं जहाँ जहाँ ब्लू है वहाँ ग्रीन अपडेट कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जितना भी ब्लू था वो मैंने चेंज करके शर्ट के अंदर सब ग्रीन कर दिया, ठीक है। तो आप जहाँ चेंजेस करना चाहते हो वहाँ पे आप चेंजेस कर सकते हो। अवेलेबिलिटी होनी चाहिए उन सब चीज़ों की, वो यहाँ पे आपको दिख जाएगी, ठीक है। तो अब ये सब होने के बाद में आप डायरेक्टली क्या कर सकते हो, यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन आता है एक्सपोर्ट एज लोटी जेसन, तो यहाँ पे आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ आप देखोगे कि डॉट जेसन फाइल आपके पास आ चुकी है, ठीक है। इसको हम लोकेट कर लेते हैं और इसको क्लोज कर देते हैं। इस फाइल को आप कॉपी कर लें और जहाँ पे भी जिस प्रोजेक्ट में भी आप उसको यूज़ करना चाहते हैं उस प्रोजेक्ट को ओपन करें। तो मैं यहाँ पे एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे अब जो फाइल हमने कॉपी करी थी वो यहाँ पेस्ट करनी है। तो पेस्ट कहाँ करनी, रॉ नाम के फोल्डर में। तो वो कहाँ बनता है, रिसोर्स के अंदर। तो आपको रिसोर्स के अंदर राइट क्लिक करना है, न्यू एंड्रॉयड रिसोर्स डायरेक्टरी पे क्लिक करना है और यहाँ पे एक रॉ नाम का फोल्डर बनाना है। आप चाहो तो ड्रॉप डाउन से भी सेलेक्ट कर सकते हो और अगर वहाँ कंफ्यूजन हो तो आप सिंपल सा क्या करें, नेम जो है वो हटा दें और R A W simple okay कर दें। तो यहाँ पे आप देखेंगे रॉ नाम का फोल्डर आ चुका है। अब इस पर आपको क्या करना है, कंट्रोल वी भी कर सकते हो, राइट क्लिक पेस्ट भी कर सकते हो, ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हो। बस ध्यान रखना कि ये जो नेम है, वैसे तो नेम में कहीं दिक्कत नहीं है क्योंकि स्टार्टिंग विद नंबर नहीं है, अंडरस्कोर है बीच में, स्पेशल कैरेक्टर नहीं है, बट फिर भी ये नेम जो है वो थोड़ा आप चेंज कर दें। मैं यहाँ पे इसका एनिमेशन या लोटी कर देता हूँ।
ठीक है। तो जैसा रिलेवेंट लगे आपको नेम वैसा नाम दे देना। जो इसका बाय डिफॉल्ट नेम आता है वो थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है क्योंकि नंबर, लेटर सब होते हैं उसके अंदर। तो अपना जो खुद का नाम आप देना चाहते हो वो यहाँ देके ओके कर देना। तो आपका जो लोटी फाइल है वो रॉ के अंदर आ चुका होगा। अब ऑप्शन आता है कि अब जो काम करना है वो आपको लाइब्रेरी इंटीग्रेशन वाला करना है, यानी कि लोटी लाइब्रेरी जो है वो आपको अपने प्रोजेक्ट में इंटीग्रेट करनी है। तो वो कैसे करते हैं, हमने LOTTIE Animation जो लेना था वो तो हमने ले लिया, लेकिन अगर मेरे को LOTTIE Animation को लगाना है मेरे प्रोजेक्ट के अंदर तो उसके लिए मेरे को लोटी का प्रोजेक्ट चाहिएगा जो मेरे एंड्रॉयड के अंदर एंड्रॉयड प्रोजेक्ट के साथ इंटीग्रेट करना पड़ेगा। देन हमको क्या मिलेगा, एक LOTTIE Animation व्यू मिलेगा। वहाँ पे मैं इसको प्लेस करूँगा तो वो जो व्यू है वो एग्जैक्टली मेरी जेसन फाइल को डिकोड करके एक एनिमेशन में ले आएगा। तो उसके लिए मेरे को उस लाइब्रेरी की ज़रूरत है। तो वापस ब्राउज़र खोले, यहाँ पे आपको सर्च करना है LOTTIE Animation android, ठीक है, या फिर एंड्रॉयड की जगह आप गिटहब भी डाल सकते हैं। तो ये गिटहब के ऊपर भी ये गिटहब पे अपलोडेड लाइब्रेरी है। तो यहाँ जो पहला ऑप्शन मिल रहा है वो लोटी फाइल्स जो हमने अभी प्ले देखा था, हमको कौन सा चाहिएगा, गिटहब वाला। तो गिटहब पे क्या होता है, एक्चुअल में आपके प्रोजेक्ट्स मिल जाएंगे। तो प्रोजेक्ट जो अपलोड होता है एज अ लाइब्रेरी वो मोस्टली केसेस में गिटहब पे होता है। तो गिटहब डॉट कॉम के अंदर ए आर बी एन बी के अंदर मिलेगा आपको। तो इस पर क्लिक कर देना है आपको A R B N B slash Lottie. यहाँ पे पूरा प्रोजेक्ट मिल जाएगा। हमको प्रोजेक्ट नहीं चाहिए, हमको प्रोजेक्ट इंटीग्रेट करने के लिए एक डिपेंडेंसी चाहिए होती है। जैसे कि आपको कोई भी एंड्रॉयड की लाइब्रेरी के लिए चाहिए होती है, वैसे ही इसकी भी एक डिपेंडेंसी होती है। ये बस थर्ड पार्टी है और वो एंड्रॉयड की लाइब्रेरीज है, मतलब ये किसी और यूज़र ने बना रखी है और वो एंड्रॉयड ने ही डेवलप कर रखी है एंड्रॉयड डेवलपर्स के लिए, तो उसको हम एंड्रॉयड लाइब्रेरी कहते हैं। और ये किसी यूज़र ने, मतलब एज ए डेवलपर किसी ने अपने हिसाब से एक लाइब्रेरी क्रिएट कर रखी है, तो वो थर्ड पार्टी आपकी लाइब्रेरी हो जाती है। डिपेंडेंसी वैसे ही रहेगी, इंटीग्रेशन करने का तरीका भी वैसा ही रहेगा, बस एंड्रॉयड लाइब्रेरी में क्या होगा, आपको वही ऑप्शन मिल जाएगा पैलेट के अंदर। यहाँ पे आपको सर्च करके लाना पड़ेगा, तो इसकी वेबसाइट पे इसकी यूआरएल मिल जाएगी। ये रही देखो, डिपेंडेंसीज के अंदर आपको मिलेगा इम्प्लीमेंटेशन। अब यहाँ पे ना लोटी वर्जन लिखा हुआ आ रहा है, तो डॉलर के बाद में जो लोटी वर्जन है वहाँ पे आपको जो लेटेस्ट लोटी वर्जन है वो लगा देना है। वो लोटे लोटी वर्जन कहाँ मिलेगा आपको, देखो मैवन सेंट्रल 3.5.0, तो ये आपको लोटी वर्जन डॉलर की जगह लगाना होगा। अब ये लाइन जो है डिपेंडेंसी कहाँ प्लेस होती है, बिल्ड डॉट ग्रेडल फाइल के अंदर, जो कि ऐप मॉड्यूल वाली होती है। तो ग्रेडल स्क्रिप्ट में जाते हैं और जो बिल्ड डॉट ग्रेडल है ऐप वाली जो आपकी बिल्ड डॉट ग्रेडल है, एक होती है प्रोजेक्ट वाली और एक ऐप लेवल वाली जो होती है उस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो डिपेंडेंसीज मिलेगी। यहाँ पे आप कहीं पे भी, ज़रूरी नहीं है कि ऑर्डर में रहे लास्ट में लगानी है, आप कहीं पे भी बीच में भी ऊपर भी कहीं पे भी प्लेस कर सकते हैं, बस ध्यान रहे कि वो वैलिड डिपेंडेंसी है, ठीक है। और यहाँ पे जो कॉलन के बाद में डॉलर लोटी वर्जन है, इसकी जगह क्या आ जाएगा आपका जो लोटी वर्जन वहाँ आपने देखा, कहाँ पे, यहाँ पे देखो 3.5.0। ये जैसे जैसे अपडेट होता रहेगा ये वर्जन आगे और इंक्रीमेंट होते रहेंगे, ठीक है। तो जो भी लेटेस्ट वर्जन यहाँ पे लगाओ वो आप लगा दें।
ठीक है, इंटरनेट चाहिएगा क्योंकि कोई भी थर्ड पार्टी लाइब्रेरी, कोई भी लाइब्रेरी अगर आप इंटीग्रेट करते हो तो डिपेंडेंसी क्या है, एक यूआरएल है जहाँ से वो प्रोजेक्ट इंटीग्रेट होगा, तो उसके लिए आपको इंटरनेट की ज़रूरत पड़ेगी। तो इंटरनेट ऑन होना चाहिए। तो आप ऊपर देखोगे सिंक नाउ का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है, क्योंकि जब भी आप बिल्ड डॉट ग्रेडल फाइल दोनों में से कोई सी भी फाइल में चेंजेस करते हो तो ऑटोमेटिकली ऊपर सिंक नाउ का ऑप्शन आ जाता है। तो इंटरनेट ऑन रखें और फिर सिंक नाउ पे क्लिक कर दें, ठीक है। तो ये अब क्या करेगा, इस पूरे प्रोजेक्ट को डाउनलोड करेगा और हमारे प्रोजेक्ट के साथ इंटीग्रेट करेगा। देन मैं लोटी एनिमेशन व्यू को है इन एक्सएमएल यूज़ कर पाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे बिल्ड सक्सेसफुल हो चुका है। ये जब सक्सेसफुल लिखा हुआ आ जाए तभी आप आगे प्रोसीड कर पाएंगे। अगर यहाँ पे कोई एरर आए तो आप देखें कहीं ना कहीं मिस्टेक कर रहे होगे आप, या तो डिपेंडेंसी में कोई मिस्टेक है, या कहीं आपने सिंटेक्स में कोई मिस्टेक रखी होगी, या तो कॉलन हटा दिया होगा, कॉमा हटा दिया होगा, या वर्जन का कोई इशू होगा, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना। Build dot Gradle file close करते हैं। अब चलते हैं मेन एक्टिविटी के अंदर। यहाँ पे मैं लोटी एनिमेशन व्यू को ले लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं लोटी एनिमेशन, अब आप देखेंगे कि यहाँ पे लोटी एनिमेशन व्यू जो है वो आपको मिल रहा है, ठीक है। और एक और चीज़, अगर आपको डिफ्रेंशिएट करना है कि एक लाइब्रेरी प्रोजेक्ट और एक नॉर्मल प्रोजेक्ट कैसे पता चलेगा कि ये लाइब्रेरी का प्रोजेक्ट है या इंटीग्रेट किया गया और ये पहले से था एंड्रॉइड के अंदर, तो वो आपको डिफ्रेंशिएट होगा उसके पैकेज से। देखो, अगर जो पहले से इंटीग्रेटेड है एंड्रॉइड स्टूडियो के अंदर, उसमें आपको पूरा पैकेज नहीं लिखना पड़ता, लेकिन जो भी फर्दर आप इंटीग्रेट करते हो, मतलब जो भी प्रोजेक्ट आप इंटीग्रेट करते हो, चाहे वो एंड्रॉइड लाइब्रेरी क्यों ना हो या फिर थर्ड पार्टी लाइब्रेरी हो, दोनों ही केस में जब भी आप उनका कोई एक्सएमएल में यूज़ लोगे तो उनका पूरा पैकेज नेम टैग में यूज़ होता है, ठीक है। तो इससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो कि कौन सा व्यू जो है वो लाइब्रेरी से आया है और कौन सा पहले से ही एंड्रॉइड स्टूडियो में था, ठीक है। तो रिसाइकलर व्यू में भी आप देखोगे कि रिसाइकलर व्यू के अंदर वो भी एक लाइब्रेरी है एंड्रॉइड की, तो वहाँ पे भी पूरा पैकेज नेम आता है। कार्ड व्यू भी जो एक लाइब्रेरी है वो भी पैकेज नेम आता है। जो आपका कस्टम टूल बार जब हम बनाते हैं तो टूल बार भी आपका लाइब्रेरी के अंदर ही आता है। App tool bar, app bar layout, ये सब डिज़ाइन के जितने भी रिगार्डिंग डिज़ाइन लाइब्रेरी जो है उसके अंदर जितने भी डिज़ाइन के कंपोनेंट्स आते हैं वो सारे लाइब्रेरी के अंदर आते हैं, ठीक है। वो एंड्रॉयड लाइब्रेरी है। तो यहाँ पे लोटी एनिमेशन व्यू आ चुका है। अब इसको कितने स्पेस में लगाना है, तो मैं यहाँ पे 300 डीपी और 300 डीपी के अंदर लगाता हूँ इसको, ठीक है। आपको जो भी जितना भी साइज़ चाहिए उतने साइज़ में आप लगा सकते हो, ठीक है। वो फिक्स भी रख सकते हो, मैच पेंट मैच पेंट भी कर सकते हो, रैप कंटेंट रैप कंटेंट भी कर सकते हो। तो जो ओरिजिनल साइज़ होगी लोटी एनिमेशन की जितनी उसको चाहिए रैप में, वो वो वाली साइज़ ले लेगा, ठीक है। अब ये तो हो गया यहाँ पे साइज़। अब हमको क्या करना है, पहले सबसे पहले सेट करना है वो जो हमने लोटी फाइल ली है डॉट जेसन फाइल, उसको यहाँ पे एक्सएमएल में सेट करना है। तो उसके लिए यहाँ पे होता है रॉ रिसोर्स, यहाँ पे at the rate raw slash, तो यहाँ पे जितनी भी रॉ के अंदर आपकी फाइल्स होगी वो सब यहाँ पे आ जाएगी, क्योंकि अभी हमारे रॉ फोल्डर में एक ही फाइल है, तो लोटी फाइल, उसका नाम मैंने लोटी दिया था तो वो यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। अब इसमें एक होता है ऑटो प्ले।
तो इसको हम कर देंगे ट्रू, क्योंकि देखो मैं यहाँ पे ना एक्सएमएल से ही प्ले करवा रहा हूँ, जावा में कुछ रोल ही नहीं कर रहा हूँ। मतलब जैसे ही ओपन करेंगे तो ये डायरेक्टली एक्सएमएल से स्टार्ट हो जाएगी। तो इसके लिए आपको ऑटो प्ले ट्रू करना ज़रूरी है। ऑटो प्ले ट्रू करने से क्या होगा, ये ऑटो प्ले का मतलब ही क्या होता है, ऑटोमेटिकली प्ले हो जाएगा। तो वो ट्रू करना ज़रूरी है, वो बाय डिफॉल्ट फॉल्स होता है। तो इसको ट्रू कर देंगे अपन। तो आपको किसी बटन की ज़रूरत नहीं है या जावा का कोड लिखना ज़रूरी नहीं है, आप एक्सएमएल से ही LOTTIE Animation को चला सकते हो। देन अगर आपको इसको लूप में चलाना है तो इसमें होता है लूप, इसको कर देंगे ट्रू, ठीक है। तो लूप कर दिया, ऑटो प्ले कर दिया और जो रिसोर्स फाइल है वो मैंने यहाँ पे दे दी है, ठीक है। इसको सेवन सेंटर में ले आते हैं अपन, ठीक है। ये तो हुआ एक्सएमएल से सेट करना, मतलब अगर आपको केवल और केवल एक्सएमएल पे ही सेट करना है, एनिमेशन को सेट कर दिया और वहीं से प्ले करना है, तो आप क्या यूज़ करोगे, raw resource, auto play, loop, ये आप एट्रीब्यूट जो है वो यूज़ कर सकते हो। अब अगर आपको किसी बटन के क्लिक पे ये एग्जीक्यूट करवाना है, यानी कि जावा के अंदर अगर मेरे को LOTTIE Animation को कॉल करके उस पर सेट करना हो या उस पर प्ले करवाना हो, तो वो कैसे करते हैं, तो वो हमको कहाँ पता चलेगा, मेन एक्टिविटी क्लास के अंदर। यहाँ पे हम क्या लेते हैं, LOTTIE Animation व्यू का एक वेरिएबल बनाते हैं। यहाँ पे मैं इसके एट्रीब्यूट्स आपको बताता हूँ, अभी मैं सेट नहीं कर रहा। आप यहाँ पे इसके सारे एट्रीब्यूट्स देख सकते हो, डॉट सेट एनिमेशन। तो यहाँ पे अगर आपको कोई रिसोर्स सेट करना है तो R dot raw dot Lottie, इससे पहले आईडी फाइंड करनी पड़ेगी आपको, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, L A view equals to find view by I D R dot I D dot, जो भी आपने LOTTIE Animation की आईडी दे रखी है वो यहाँ पे फाइंड करनी है। उसके बाद में आप ऐसे सेट करोगे। उसके बाद हम यहाँ करते हैं L A view dot play animation. जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो ये जो एनिमेशन है वो प्ले हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे ऑटो प्ले लगाने की जरूरत नहीं है। हाँ, लूप में चलाना है तो यहाँ पे लूप का ऑप्शन होता है एल ए व्यू डॉट लूप, और यहाँ पे अब वो एक्सएमएल में चलेगा, लेकिन यहाँ पे डेप्रिकेटेड हो गया तो आने वाले टाइम में कोई और एट्रीब्यूट आपको यहाँ मिल जाएगा, लेकिन अभी के लिए चल रहा है। आने वाले टाइम में ये हट जाएगा तो कोई दूसरा एट्रीब्यूट जो है वो आपको जावा के अंदर मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने लूप के अंदर क्या करना है, ट्रू कर देना है, ठीक है। तो आप ऐसे भी जावा के थ्रू भी एनिमेशन को सेट कर सकते हो लोटी के अंदर, और ये आप कहीं पे भी कर सकते हो, जैसे कि आपको बटन के क्लिक पे करना है, ठीक है, या ऑन क्रिएट में करना है, या कोई इवेंट पे करना है तो वहाँ पे एनिमेशन स्टार्ट करना है, तो वैसे भी हो सकता है। और अगर आप चाहते हो कि नहीं ये एक्टिविटी जैसे ही ओपन हो ये LOTTIE Animation इस व्यू पे प्ले हो जाना चाहिए, तो आप केवल एक्सएमएल से भी कर सकते हो, ठीक है। तो अभी इसको चला के देखते हैं एमुलेटर के ऊपर। अब यहाँ पे एक चीज़ देखते हैं, यहाँ पे देखो जैसे ही मैं इस LOTTIE Animation को अब बिल्ड करता हूँ तो ये एरर आती है। ये मैंने आपको पहले इसलिए नहीं बताई क्योंकि ये एरर आएगी तभी आप इस एरर को समझ पाओगे, नहीं तो आपको लगता है कि ये बाय डिफ़ॉल्ट मैं क्यों कर रहा हूँ। तो अब ये चीज़ समझते हैं कि जो एंड्रॉयड का जो भी लाइब्रेरी होती है जब भी आप बनाते हो तो उसका भी एक मिनिमम एसडीके होता है, ठीक है। जैसे आप जब भी एक एंड्रॉयड का प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं तो वहाँ पे मिनिमम एसडीके का पूछता है कि ये जो ऐप है वो मिनिमम इस वर्जन पे तो चलेगा, इसके नीचे वर्जन जो है उस पर नहीं चलेगा। तो यहाँ पे हुआ क्या ना कि जो एंड्रॉयड लाइब्रेरी का जो हमने प्रोजेक्ट इंपोर्ट किया LOTTIE Animation, वो मिनिमम 16 एसडीके पे बनाया गया था और हमारा जो प्रोजेक्ट है वो मिनिमम 14 पे बना रखा है। तो यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो गया कि हमारा प्रोजेक्ट जो है वो 16 के बाद भी चल सकता है और हमने एक ऐसे प्रोजेक्ट को इंटीग्रेट किया है जो 16 के अंडर नहीं चल सकता। तो ये जो कॉन्फ्लिक्ट है यही वो एरर क्रिएट कर रहा है। तो हमको ये चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी कि जितने भी लाइब्रेरीज आप इंटीग्रेट करते हो उन सब के मिनिमम एसडीके जो है वो सेम होने चाहिए या अबव होने चाहिए, बिलो नहीं होने चाहिए कोई भी, ठीक है। नहीं तो ये एरर जो है वो क्रिएट होगी। तो इसको चेंज करने के लिए आपको कहाँ जाना है, यहाँ पे आप बिल्ड डॉट ग्रेडल फाइल में जाएंगे, यहाँ पे आपको ऊपर मिनिमम एसडीके वर्जन दिख जाएगा। तो जो LOTTIE Animation का जो प्रोजेक्ट है वो जो क्रिएट हुआ था वो मिनिमम 16 लेके क्रिएट हुआ था। तो हमको अगर उसको मैच करना है या उसको इंटीग्रेट करना है हमारे प्रोजेक्ट के अंदर तो हमारा मिनिमम एसडीके भी क्या होना चाहिए, 16 होना चाहिए। अब क्या करना है, आपको वापस कोई भी चेंजेस करते हो आप ग्रेडल फाइल के अंदर तो आपको सिंक नाउ पे क्लिक करना पड़ेगा। तो सिंक नाउ कर देते हैं एंड फिर वापस हम क्या करेंगे, इसको रन करेंगे। अगर ये मैं पहले ही 16 कर देता तो आपको पता नहीं चलता कि क्यों 16 करना पड़ता है। तो अब आपको पता चला कि कभी भी कोई भी लाइब्रेरी आप इंपोर्ट करते हो तो उसका मिनिमम एसडीके देख लेना चाहिए। जो मिनिमम एसडीके वो होगा वही हमारे प्रोजेक्ट का भी मिनिमम एसडीके हमको रखना पड़ेगा अगर हम उस लाइब्रेरी को इंटीग्रेट करना चाहते हैं हमारे प्रोजेक्ट के साथ। प्रोजेक्ट बिल्ड हो चुका है, अब हम इसको रन करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि LOTTIE Animation प्ले हो चुका है। जो एनिमेशन हमने डाउनलोड किया था डॉट जेसन फाइल वो यहाँ पे रन हो चुकी है, ठीक है। तो यहाँ पे आप कोई सा भी एनिमेशन जो आपको चाहिए वो आप डाउनलोड करें एज अ जेसन फाइल और उसको रॉ फाइल में डालें और फिर उसको आप ऐसे लोटी फाइल के अंदर रॉ रिसोर्स के अंदर भी सेट कर सकते हैं, या फिर डायरेक्टली आप कोई इवेंट के ऊपर भी जावा के थ्रू भी इसको सेटअप कर सकते हैं यूजिंग दीज इंस्ट्रक्शंस। तो आप इन इंस्ट्रक्शन को यूज़ करते हुए आप रन टाइम से भी कॉल कर सकते हैं और अगर आपको केवल डायरेक्टली एक्सएमएल से ही उनको प्ले करना है तो आप ऐसे प्ले कर सकते हैं, ठीक है। तो आज वाले सेशन में हमने देखा कि कैसे थर्ड पार्टी लाइब्रेरी को इंटीग्रेट किया जाता है, यानी कैसे डिपेंडेंसीज लगाई जाती है एंड्रॉयड प्रोजेक्ट के अंदर। प्लस हमने देखा कि कैसे हम एनिमेशन जो व्यू पे सेट होते हैं उसके अलावा भी जो लोडर एनिमेशन होते हैं वो हम अप्लाई कर सकते हैं हमारे प्रोजेक्ट के अंदर उसकी यूआई को और इम्प्रूव करने के लिए with the help of Lottie animation. तो आज की क्लास के लिए इतना ही, थैंक यू.